बिहार विधानसभा उपचुनाव को लेकर नामांकन शुरू हो गया है। इसी क्रम में Tarari Vidhan sabha सीट से एनडीए के प्रत्याशी Vishal Prashant उर्फ सुशील पांडे ने नामांकन किया है। Vishal Prashant उर्फ सुशील पांडे ने पैतृक आवास नवाडीह से दर्जनों वाहन के काफिले के साथ बिहटा और मोप्ती बाजार सहित फतेहपुर होते हुए पीरो पहुंचे। पीरो में काफिले में अगर बात करें तो बैंड बाजा की तरह पूरी बारात शामिल की गई थी। घोड़सवारी भी शामिल किया गया था। खुले वाहन पर प्रशांत रास्ते में मतदाताओं से हाथ जोड़कर आशीर्वाद लेते हुए दिखे। मौके पर एनडीए के काफी कार्यकर्ता जनसंख्या के तौर पर दिख रहे थे और कार्यकर्ता में जोश दिख रहा था। आपको बताएं कि भाजपा प्रत्याशी Vishal Prashant ने नामांकन के बाद पीरो उच्च विद्यालय के मैदान में आयोजित आशीर्वाद जनसे जनसभा में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप जायसवाल सहित पूरे दो उप मुख्यमंत्री के अलावा मंत्री, विधायक एवं पूर्व विधायक समेत दर्जनों दिग्गज नेता भी शामिल हुए। नामांकन सह आशीर्वाद जनसभा को संबोधित करते हुए बिहार के उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा और सम्राट चौधरी ने कहा कि पिछले कुछ वर्षों से अवरुद्ध तरारी क्षेत्र के विकास की गाड़ी फिर से पटरी पर लौटेगी। उन्होंने कहा कि तरारी के विधायक रहे सुनील पांडे ने यहां विकास को एक नई आयाम या गति दी थी, लेकिन कुछ वर्षों से विकास की गति जो है वो ब्रेक लग गई है। लेकिन अब जो है एक बार फिर से Vishal Prashant उसी जोश और सर्वांगीण विकास के लक्ष्य के साथ तरारी की जनता का आशीर्वाद लेने आए हैं। वहीं एनडीए के प्रत्याशी ने एक बयान दिया जिसकी चर्चा हो रही है। चर्चे की बात करें तो सुशील पांडे ने मंच पर माइक धरते के साथ बोला कि 90 परसेंट वाला फेल कर जाता है और फेल वाला पास कर जाता है। इसका सीधे सीधे आश्रय यह है कि आरक्षण पे बोलना चाह रहे थे लेकिन बहुत कम बोले। फिलहाल अगर बात करें तो आरक्षण को लेकर मामला जो है वो लगातार राजनीति में देखने को मिलता है। उसी पर अगर बात करें तो उनका कहना था कि ओबीसी और एससी एसटी वाले मात्र फेल होकर भी जॉब ले लेते हैं, नौकरी पा जाते हैं, लेकिन 90 परसेंट लाने वाला जनरल कैटेगरी का बच्चा फेल हो जाता है। सीधे सीधे अगर बात करें तो Vishal Prashant उर्फ सुशील पांडे ने सीधे ओबीसी और एससी एसटी पर सीधे निशाना साधा है और कहा है कि फेल वाला पास होता है और 90 नंबर लाने वाला फेल हो जाता है, इसको हटाना होगा और इसी के साथ वह जीत तय करना चाहते हैं। फिलहाल बाकी आप अगर मतदाता हैं तो इन बातों को सोचना है और उसके बाद ही वोट करना है। बहरहाल आप देख रहे थे Desi News Bihar, मेरा नाम भजन लाल कुमार है। बहुत बहुत शुक्रिया।